आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने प्रेमी अपने साथी की शादी को तोड़ सकते हैं रुकुआ सकते हैं कई बार ऐसा हो जाता है कि ना चाहते हो भी आपका जो साथी है वो गहीं और शादी करने के लिए चला जाता है और ऐसे में उसको रोकना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है अगर आपके साथ भी ऐसे कुछ हो रहा हो तो मैं आज आपको बताऊंगा किस तरह से आप सरलतम विधी से इस प्रक्रिया को कर सकते हैं और आपके जो भी साथ ही है या फिर आपकी जो भी प्रेमिक है उसका किस तरह से आप विवाहर रोक सकते हैं तोटके बहुत प्रचलित हैं लेकिन इस जैसा तोटका आपको कहीं नहीं मिलेगा एक बार करके देखेगा हफते भीतर ये शादी को रोग देगा आपको बस करना इतना है कि एक काले कववे की पंक लेनी है उसमें अपनी अनामी का उंगली का रुधिर लगाना है और उसके बाद उसको साप की केचली में लपेट कर उस साध्य वेक्ति के घर पर गिरा देना है ऐसा करने से हफते के भीतर भीतर आपको निउस मल जाएगी कि उनकी शादी तूट गई है या कोई अरचन आगी है या कुछ मिसहप हो गया लेकिन कुछ भी होगा है वो शादी नहीं हो पाएगी तो ये बहुत ही अचू कुपाय है किसी भी शादी को रोकने के लिए लेकिन इसका कदा भी दुरुपियोग ना करें अपने स्वार्थे के लिए अगर आप ये करेंगे तो इसमें लेने के देने ही बढ़ सकते हैं अक्सर मैं देखता हूँ कि लोग इन शक्तियों का दुरुपियोग करते है तो मेरे मंतरों का कभी भी दुरुपियोग ना करें वरना हानी के जिमेदार आप खुद होंगे कुवा बनाये जाता है शीतल जल के लिए लेकिन अब कोई मंद मती जाकर उसमें डूब मरे तो उसमें हमारी कोई गलती नहीं तो इसको हमेशा जब आपके पास और कोई चारा ही ना हो तब ही इसको यूज़ करें किसी की शादी तोड़ना रोगना हाँ पाप है तो ऐसा कदाजित ना करें लेकिन अगर आपके साथ कुछ अनोनी हो रही हो या फिर कुछ आप मतलब इसके से और कोई रास्ता ही ना हो तब इसको कीजेगा अगर कोई दिक्कत परेशानी आए तो कॉल कीजेगा 999-284-1625 पे धन्यवाद झाल